तो फ्रेंट्स आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही बढ़िया breakfast recipe लेके आई हूँ जो की weight loss के लिए काफी ज्यादा अच्छी है, healthy है और बहुत यमी भी लगती है खाने में, तो यह है overnight soaked oat meal जिसे बनाना बहुत ही easy है, बहुत जादा आज में ताम जहाम नहीं करना पड़ता है और weight loss के लिए बहुत ही beneficial है तो इसको बनाते कैसे हैं, चलिए देखते हैं, यहाँ पे मैंने एक कप से थोड़ा सा कम oats लिए हैं, instant oats हैं, उसमें मैंने जितने oats लिए थे, ज दाल सकते हो, otherwise आप cut skip भी कर सकते हो, और आप इसमें chia seeds भी डाल सकते हो, जो मैं डालना भूल गई थी जल्दी जल्दी में, और इसको क्या करना है, कि एक bowl में लेके, overnight इसको रख देना है, lid लगाकर fridge के अंदर, so fridge के अंदर रख दीजेगा, फिर next day आप इसे निकालिए, थ अगर आपको consistency उसकी गाड़ी लगे, तो आप उसे उसमें थोड़ा सा milk add करके, अपने हिसाब की consistency भी रख सकते हो, जैसा आपको चाहिए, और अब मैं इसमें डाल रही हूँ, थोड़े से dry fruit, जिसमें मैंने काजू और बदाम लिये है, और उसके बाद मैं इसमें एक अनार मतब थोड़ा सा मैं अनार के दाने डाल रही हूँ, एक अनार नहीं, थोड़े से अनार के दाने, और थोड़ा सा इसमें एपल के जो छोटे छोटे पीस है, वो कटके करके, मैं इसमें डाल रही हूँ, तो ये जो recipe है, बहुत ही easy होती है इसको बनाना, और हमारे weight loss में काफ लोग भी डाल सकते हो, और आप इसमें अगर चाहो तो cinnamon powder भी डाल सकते हो, मेरे पास अभी नहीं था इस time पे, so मैंने इसमें cinnamon powder मैंने नहीं डाला, बट आप डाल सकते हो, फिर इनको अच्छे से mix कर देना है, और हमारी जो oatmeal, overnight oatmeal की recipe है, वो बनके तयार है, जो की खाने में ब लंबे time तक ये filler रखते हैं, हमें भूख नहीं लगने देते हैं, और मतलब बहुत ही beneficial होते हैं हर तरीके से, तो आप अपनी daily की भी diet routine में, आप breakfast में ये oatmeal की recipe बना सकते हो,